जयकारा है शेरावाली दा बोल साचे दरबार की जय। आप और हम पहुंच गए सातवें नवरात्र पे। नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी। क्या हाल चाल है आपका? परिवार में सब कैसे हैं? सब खुश हैं, बढ़िया हैं? तो जल्दी से कमेंट्स में जय माता दी लिख दीजिए। और अब हम सातवें नवरात्रे पर पहुंच गए। कैसे समय दौड़ रहा है ना, भाग रहा है, और हमें मिलकर बहुत सारी तैयारियां करनी है और नौ दिन नौ देवियों से अपनी विश पूरी करवानी है। आपकी भी विश पूरी हो रही है, आपने भी चमत्कारी बोतल वाले उपाय करे। ये देख रहे हैं मेरे पास कितनी सारी बोतलें रखी हुई हैं, तो ये सब बोतलें, बाप रे, आई मीन जार, कितना अजीब लगता है ना बोतलें बोलना। खैर बहुत अच्छा लगता है मुझे नवरात्रों का शूट करना। मुझे, मैं बहुत एनर्जेटिक रहती हूँ इस दस दिन और मैं बहुत खुश रहती हूँ। और आ, मतलब मतलब क्या ही बताऊँ, मतलब माता रानी जब धरती पर होती है तो दिन होता है या सुबह होती है, उसे सवाल करो वो सवालों के जवाब देती है और दुनिया बहुत पूछती है। और ये तो एक ऊपर मेरे माँ बैठ गई है इतनी सुंदर सी नथ पहनकर। कभी कभी जब मैं ऐसे बैठी होती हूँ तो मेरे एक्चुअली सामने शीशा लगा हुआ है, तो मुझे ये माता रानी दिखाई देती हैं और इनकी नथ दिखती है तो मैं कहती हूँ माता रानी मेरा भी मन है कि मैं इतनी बड़ी नथ बनवा कर ना पहनूं। फिर मैं सोचती हूँ कि इतनी बड़ी नथ बनवा कर मैं कहाँ पहनूं, तो फिर मैं सोचती हूँ कि ये नथ तो मैं सिर्फ देव की शादी में पहन सकती हूँ और तो अब ऐसा कुछ है नहीं, देवर की शादी हो चुकी है, अब घर में किसी क्लोज बंदे की शादी हो तो आप ये कर सकते हैं। तो Anita ji thank you so much कि आपने, वैसे ही वो मेरे सर पर थी, उसका आशीर्वाद था, आज मैं जो भी कुछ हूँ माता रानी की वजह से हूँ। और इतनी सुंदर पेंटिंग आपके घर से जो बनकर आई मेरे लिए और आपने मेरी कुर्सी पर इन्हें बिठा दिया, अब तो डर ही नहीं लगता, अब तो लगता है बेड़ा पार हो ही जाएगा इस परिवार का जो इस वक्त ये वीडियो देख रहा है और मेरा भी। मैं हर रोज सुबह चार बजे उठकर माँ दुर्गा से, प्रभु से, परमपिता परमात्मा से यही कामना करती हूँ कि मेरे यूट्यूब परिवार में जो जय माता दी की हाजिरी रोज लगाता है, उसके घर में जाने में, उसके काम को करने में तू देर नहीं कर सकती माता रानी। उसको अपने ऊपर विश्वास दिला, उसके काम बना, उसकी बिगड़ी बना। और जो मेरे परिवार का हिस्सा है, बहुत से ऐसे भी लोग होंगे जो जिन्होंने ये चैनल सब्सक्राइब किया होगा लेकिन काफी लंबे समय से उन्होंने वीडियो ही नहीं देखी होगी, तो माता रानी आपके भी भंडारे भरे, आपकी भी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करे, ऐसे दिल से मेरी कामना। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और इस वक्त आप मेरा और अपना दोनों का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और आपका स्वागत अभिनंदन करते हैं। हम पहुंच गए हैं सातवें नवरात्रि पर और बड़ा ही खास नवरात्रा होता है ये कालरात्रि का नवरात्रा। अनछुए अनजाने से डर और भय के अंदर आपने और मैंने जिंदगी बिताई, जहां पर काल बहुत सारे लोगों को बिना उम्र देखे, बिना उनकी मौत का समय देखे और धोखा देकर लेकर चला गया। तो काल रात्रि की विशेष पूजा पक्ष है शुक्ल पक्ष का, क्योंकि दिन है शुक्रवार का, तो मां लक्ष्मी के उपाय सबसे पहले आपको बताऊंगी। आज मां लक्ष्मी को खीर का भोग लगाएं और उसमें केसर और चीनी की जगह पर मिश्री मिलाएं। आज कौओं को सफेद मिठाई जरूर खिलाएं, जैसे सफेद रसगुल्ले, जैसे सफेद बर्फी। आज आप नहाते समय पानी में गुलाब जल डालें। अगर मेरी ये वीडियो देखने तक आप नहा चुके हैं, हालांकि ऐसा होगा नहीं क्योंकि मैं नवरात्रि से पहले ही वीडियो डाल दूंगी सारी, ताकि आपको फायदा हो जाए। और मेरे बहुत सारे कॉम्पिटिटर्स हैं जो मेरे वीडियोस का बहुत वेट करते रहते हैं, तो भाई वो भी देख लें, उनके दिल को भी तसल्ली हो जाए, क्योंकि उन्हें भी लगता है कि बस क्या राखी कर रही हैं, हमें वही करना है, तो करिए। देखिए आराम से तसल्ली से जो आपको बनाना है बनाइए, लेकिन मैं वीडियोस पहले ही डाल दूंगी। देखिए फर्स्ट कम फर्स्ट होता है और फर्स्ट फर्स्ट ही होता है। इसके बाद आप इस चीज़ों को कॉपी करके दस चीज़ें भी डाल दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन कहीं ना कहीं आप अपने ज्ञान को ही जो है ना वो सूक्ष्म कर रहे हैं। आज नहाते समय गुलाब जल का छिड़काव अपने चेहरे पर अपने नहाने के पानी में इस्तेमाल जरूर करें। आज पीपल के पेड़ पर एक कटोरी चीनी आपको अर्पण करनी है पितरों के नाम से। आपने महसूस किया होगा कि हर नवरात्रि में मैं आपसे ये उपाय करवा रही हूं ताकि आपके पितरों के नाम पर भी नवरात्रों में पूजा और अर्चना अच्छे से हो जाए। तो मेरी ये तमाम तरह की कोशिश है। और कालरात्रि की जब पूजा होती है तो खासकर बंगाल में भी इस पूजा का विशेष महत्व होता है। आज आपको रुद्राक्ष की माला पर मां का नाम जाप जरूर करना है और आज गणेश जी का भी जाप करें तो बहुत अच्छा। ओम हिम क्लिंग चामुंडाय विच्चा का जाप करें, नहीं तो जय माता दी बोलें और मां दुर्गा का नाम लें, ओम दुर्गाय नमः का जाप करें तो बेहद उत्तम होगा। आज भगवान शंकर पर दूध और चावल अर्पण जरूर करें, चाहे सुबह करें चाहे शाम को करें, पर करें। आज घर के चारों तरफ, घर के हर कमरे में पीली सरसों छिड़क दें आप। और सुबह अगले दिन जब एक्चुअली अष्टमी होगी तो कन्याओं का पूजन होने से पहले झाड़ू कर कर ये सारी पीली सरसों निकाल दें। ऐसा करने से आपके घर की नेगेटिविटी, बुरी नजर और सारी चीजें बेहतर हो जाएंगी। घर में कपूर लैंप जरूर जलाएं और कपूर लैंप जब भी जलाएं उसके अंदर लौंग जरूर मिलाएं आप। अपने घर के अंदर श्री यंत्र को आज आप दूध से, कच्चे दूध से धोकर उसमें कुमकुम अर्पण कर कर, हल्दी अर्पण कर कर श्री सूक्त का कनक धारा स्रोत का पाठ जरूर करें आप। आज पूरा परिवार मक्खन मां को भोग लगाए, सफेद मक्खन में मिश्री डालकर अर्पण करें। लेकिन गलती से भी पूरे नवरात्रों में मां को कभी भी तुलसी मत चढ़ाइएगा, क्योंकि मां पर तुलसी का भोग नहीं लगता। नारियल अर्पण जरूर करें। आज अपनी मां को, अपने परमपिता को, उनके पैर छुएं, क्वालिटी टाइम उनके साथ बिताएं, उन्हें नमन करें, उन्हें नमस्कार करें, उन्हें प्रणाम करें और अपनी मां के साथ थोड़ी देर मंदिर जाएं। मंदिर में घंटी दान करना बेहद अच्छा है। आज के दिन मंदिर में झंडे लगाना बेहद अच्छा है। आज काल रात्रि मां को काले रंग की चुन्नी अर्पण करें आप और उन्हें पहनाएं तो बहुत ही अच्छा है। अगर आपको लगता है कि आप पर तंत्र विद्याएं की हुई हैं और आपका मन कहीं नहीं लग रहा, आपको बेचैनी रहती है, तकलीफ रहती है, तो आज की काल रात्रि की रात आप पूरी रात सोए नहीं, बल्कि आप पूरी रात जागकर दुर्गा सप्तशती का पाठ करें, मां से आशीर्वाद मांगें और गंगा जल पिएं और मां को काले रंग की मिठाई जैसे काले गुलाब जामुन का भोग जरूर लगाएं आप। अगले दिन तो अष्टमी है ही, बहुत ज्यादा लोग अष्टमी ही पूजते हैं, कन्या का पूजन होता है, लेकिन काल रात्रि की पूजा पर विशेषकर इस कांच की बोतल में आपको क्या करना है, सबसे पहले कांच की बोतल लें, इसे खाली कर लें, गंगा जल से धोएं, उल्टा कर लें, सारा पानी निकाल लें। उसके बाद बोतल को साफ कर कर आपको इसके अंदर 10 कपूर की गोलियां डालनी है, इसके अंदर 10 दालचीनी के टुकड़े डालने हैं, इसके अंदर 2 गोमती चक्र डालने हैं, 2 काले रंग की कोड़ी डालनी है और उसके बाद आपको अपने एक विश लिखकर ऐसे जो है तेज पत्ते पे, ताकि तेजी से आपकी वो विश पूरी हो जाए, आपको इस तेज पत्ते को बोतल के अंदर डालना है और उसके बाद इस बोतल के अंदर आपको चीनी भरनी है। चीनी ऊपर तक भरकर इस ढक्कन को कर दीजिए बंद। और तेज पत्ता अगर डालते वक्त टूट जाए, फट जाए, कट जाए तो दोबारा तेज पत्ते पर अपनी विश और 100% लिखकर इसको आप एक चमकीले ऑफ वाइट कलर के कपड़े के अंदर बांधकर इसके सामने आप गाय के घी का एक दिया जलाएं, हाथ जोड़कर बैठ जाएं, मां दुर्गा को याद करें और अपनी विश बोलें। अपनी विश बोलने के साथ साथ उसके बाद आप इस जो आपने चमकीले कपड़े में से बांधा है, इस कपड़े के समेत इसी माँ के चरणों में मंदिर में रखकर आ जाएं या फिर किसी भी पीपल के पेड़ पर रख दें। इससे आपकी हर मनोकामना जो आपने लिखी है वो पूरी होगी। और घर बैठी हुई माँ का दिल, भाभी का दिल, पत्नी का दिल, बेटी का दिल, कोई भी पड़ोसन आपसे परेशान हो, कहीं पर कोई ऑफिस में कुलीग परेशान हो, बॉस परेशान हो, ऐसे कार्य आप बिल्कुल भी ना करें। आप अपनी तरफ से जितनी मर्जी विश लिखते रहें। और देखिए, विश लिखने में हमेशा सही और सच्ची विश ही लिखिएगा। अगर आप इसमें लिख दें मेरे पड़ोसी की आंख फूट जाए तो उसकी फूटे ना फूटे, आपकी दोनों फूट जाएंगी। ये कार्य अच्छे कामों के लिए किए जाते हैं, पॉजिटिव होने के लिए किए जाते हैं। नवरात्रों में खुद को खुश रखने के लिए आपको दुर्गा सप्तशती का दुर्गा कवच जरूर पढ़ना चाहिए, आपको किली का स्रोत जरूर करना चाहिए, आपको माँ का नाम लेना चाहिए, जय माता दी बोलना चाहिए, अपने घर में भंडारे करने चाहिए, आपको अपने घर में कीर्तन करना चाहिए, चाहे सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर कर करें, माँ की जोत जलानी चाहिए। कोई ना आए तो घर के सारे मेंबरों को एक समय में तामसी भोजन को छोड़कर सरल स्वभाव वाला भोजन, जीरे का तड़का घी में लगाकर ऐसा वाला भोजन कर कर भगवान को याद करना चाहिए। सारे परिवार को मिलकर राम भजन गाने चाहिए। ऐसा करने से माँ दुर्गा आप पर बेहद प्रसन्न होती हैं, अपनी विशेष कृपा आप पर बनाकर रखती हैं और आपकी हर मनोकामना पूर्ण होती है। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी। इस वक्त आप अपना और मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हर रोज सुबह 7 बजे मैं इंस्टाग्राम रील पर 30 मिनट की एक वीडियो डालती हूं। अगर अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर doctor Y Rakhi at the rate official अगर फॉलो नहीं किया है तो जरूर फॉलो करें और नकली राखी से बचें। आप मुझसे मिलना चाहते हैं तो अब ऑफिस खुला है, आप आकर मुझसे मिल सकते हैं। आपको अपॉइंटमेंट लेकर मुझसे मुलाकात करनी है, आप मोस्ट वेलकम आ सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ अगर आप अपॉइंटमेंट लेकर मुझसे फ़ोन पर बात कर रहे हैं, अगर आप इंडिया से बाहर हैं, अगर आप दिल्ली से बाहर हैं, तो आप मेरे ऑफिस की इस कुर्सी को देखकर, ये सारे सर्टिफिकेट्स को देखकर, इस घड़ी को देखकर, ये माँ सरस्वती को देखकर ही पैसे जमा कराएं कि आप किसी गलत राखी के हाथ में ना पड़े। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और इस वक्त आप अपना और मेरा दोनों का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करती हूं कि आपको मेरी ये छोटी सी नन्ही सी प्यारी सी कोशिश, ये वीडियो अवश्य पसंद आई होगी। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार। नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और आ गए हैं आपके पोटलियों का सीजन। पोटलियां बिल्कुल तैयार हैं और आपने तो अब देख ही लिया कि किस शिद्दत से हम पूजा करवाते हैं। जब हमने बारह ज्योतिर्लिंगों की पूजा कराई, आपकी पोटलियों की पूजाएं चालू हैं, चल रही हैं लगातार और अब आपको हम पहले नवरात्रे पर पोटली डिस्पैच कर रहे हैं। अपने एड्रेस, अपना गोत्र, अपना नाम हमें तुरंत भेजना शुरू कर दीजिए, हमारे पास है। और आपने कहा था राखी जी पोटली बहुत महंगी है, पोटली बहुत महंगी है, तो मैंने पोटली के रेट बिल्कुल आधे कर दी हैं। पोटली इतनी बड़ी होती थी उसको मैंने छोटा कर दिया है, लेकिन पोटली जितनी छोटी है उतनी चमत्कारी है। ये पोटली आपके पास पहुंचेगी, कैसे रखना है, कब रखना है, सब आपको पता चल जाएगा। नेशनल, इंटरनेशनल जहां भी आप हैं तुरंत हमें पोटली के लिए संपर्क करें, क्योंकि लिमिटेड पोटलियां हैं, कहीं आपका नंबर रह ना जाए फिर बाद में सॉरी, हाँ जी प्लीज़ दे दीजिए राखी जी, ये मुझसे नहीं हो पाएगा, क्योंकि मैं अकेली हूँ और बहुत सारी पूजाएं होती हैं, लगातार भादों में भी पूजाएं चल रही हैं, पितृपक्ष की पूजाएं चल रही हैं। तो अपनी पोटली के लिए ऑर्डर तुरंत दें, मेरी असिस्टेंट को कॉल करें। अगर वो कॉल नहीं उठाती है तो आप एक वॉइस मैसेज हमारे व्हाट्सएप पर छोड़ दें कि आपको ये पोटली चाहिए, इस पोटली को हम आपके घर भिजवाएंगे धन भर से। और पोटली के क्या चमत्कार हैं मैं नहीं बताऊंगी, पिछले साल की वीडियो जाकर शेयर करिए, 2020 राखी जी की वीडियो पोटली, और उस पर कमेंट्स पढ़िए। बाकी तो आप सब जानते हैं, जो मेरे परिवार का हिस्सा है वो जानते हैं कि ये पोटली नहीं चमत्कारियों का पोटला है। फिलहाल दीजिए इजाज़त, नमस्कार। जीवन में है समस्या, नहीं मिल रहा तकलीफों से छुटकारा, नहीं मिल रही मनचाही नौकरी, टूट गया है विश्वास, सांस से आपकी बिल्कुल नहीं बनती और खत्म हो गई है आस, भगवान से आपका विश्वास उठ चुका है। टैरो के अठहत्तर कार्ड खोलेंगे भविष्य का राज। सरकारी नौकरी से हैं आप कोसों दूर, कुंडली जगाएगी कुंडली जागरण, कुंडली बताएगी आपका भविष्य। ऊपर से ये जादुई हवाएं, ऊपरी हवाएं, जादू टोना तंत्र विद्याएं, पति पत्नी और वो करना होगा खुद पर विश्वास। दीजिए मुझे भी एक मौका, अपनी कुंडली दिखाइए, टैरो कराइए, लेकिन अपनी जिंदगी को जल्द बदलवाइए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप मुझसे बात कीजिए, फ़ोन कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, आपकी ज़िंदगी के अंदर आएगा ज़बरदस्त बदलाव।